पूर्व मंत्री और शिवसेना के नेता राजेन्द्र सिंह गुढ़ा ने होटल क्लार्क आमेर में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत पर सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग का आरोप लगाया है। गुढ़ा ने कहा कि लोकसभा चुनाव में एकनाथ शिंदे के साथ बीजेपी की जो बात हुई उसी के अनुसार हम भाजपा को पूरा समर्थन देंगे और सहयोग करेंगे। वहीं मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के निर्देशन में चुनाव प्रचार के लिए जो भी ज़िम्मेदारी दी जाएगी उसे पूरा करेंगे। पूर्व मंत्री राजेंद्र सिंह गुढ़ा ने कहा कि पिछली कांग्रेस सरकार के समय गहलोत के कहने पर मेरे खिलाफ पुलिस एक्ट और पोक्सो के मामले सहित करीब आधा दर्जन झूठे मुकदमे चलाए गए। पिछले पाँच सालों में राजस्थान महिला अत्याचारों के मामले में देश में सबसे आगे था। जब मैंने इसके खिलाफ सदन में आवाज़ उठाई तो मुझे बर्खास्त कर दिया गया और बदले की भावना से मेरे खिलाफ कार्रवाई की गई। 2024 लोकसभा चुनाव में हम राजस्थान की सभी 25 सीटों पर बीजेपी के साथ प्रचार प्रसार करेंगे और मुख्य रूप से जालोर, सिरोही, झुंझुनू और सीकर लोकसभा क्षेत्रों में बड़ी सभाएँ आयोजित करेंगे। मेरा दावा है कि हम तीसरी बार 25 सीटें जीतकर हैट्रिक लगाएँगे। प्रेस वार्ता के दौरान भाजपा के राष्ट्रीय सचिव और प्रदेश सह प्रभारी विजय रहाटकर ने संबोधित करते हुए पूर्व मंत्री राजेंद्र सिंह गुढ़ा का धन्यवाद ज्ञापित किया। उन्होंने कहा कि शिवसेना के सहयोग से हमें राजस्थान के कई सीटों का सहयोग मिलेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों के चलते आज बीजेपी परिवार से जुड़ने के लिए सभी में उत्साह है। इस अवसर पर मंच पर भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष मुकेश दाधीच, भाजपा प्रदेश मीडिया के संयोजक प्रमोद वशिष्ठ भी मौजूद रहे।